आज यहां बात करने वाले हैं क्लास एट की इंग्लिस के चैप्टर जो कि यह दौफाइट हम लगे आपर देखने वाले हैं कि दू लड़कों के बारे में जो कि दूनों लड़के रहते हैं वो एक पूल को लेकर लड़ रहे होते हैं तो यहां पर सबसे पहले बताः गया है रंजी के बारे में जो रंजी रहता है वो राझपूर में हाल फिलाल में आहीं रहता है और वहां पर उसे कोई दोस्त भी नहीं रहते हैं इस दिए वो सोचता है कि जो आसपास में जिसे hills हो गया है, forest हो गया है, मैंस राजपूर के आसपास में, वहाँ पर वो घूमेगा जैसे तैसे वो हर दिन की तरह मतलब घूम रहा था, तब उसे एक दिन जो है, एक सुन्दर सा पूल जो है, वो मिलता है जब वो पूल को देखता है, तो उसका पानी रहता है, वो बहुत जादा साफ रहता है, और रंजी वही सोचता है, कि मतलब इतना गर्मी का मौसम था उस वक्त का, तो रंजी को ये feel आता है, कि उसे जो है, इसमें swimming करना चाहिए फिर रंजी ये सोचता है, कैसे जो है, वो कुछ पत्थोरों का पीछा करके इस पूल के पास तक पहुँचा था, और इस पूल का पानी को देखके उसे लग रहा था, कि इसका पानी तो लगबग कभी सूकता ही नहीं होगा मौनसुन के वक्त में इसका पानी सबसे जादा होता होगा, और यहां तक कि जब summer आता होगा, तब भी इसका पानी पूरी तरह से सूकता नहीं होगा और वो जो season था, वो summer कहीं था, क्योंकि उस बहुत जादा गर्मी थी, जैसा पहले रंजी ने कहा रंजी फिर सोचता है राजपुताना डेलर्स के बारे में, क्योंकि वो जहां पर पहले रहता था, जो कि राजपुताना डेलर्स के साइड में, वहां का जो यह मतलब कोई भी वाटर बड़ी था, वो बहुत जल्दी सूक जाता था, और वहां पर जो एदम कीचर की तरह हो बाड़ी के उपर से जो है, रिफ्लेक्ट करके जा रही होती है, क्योंकि उसके बाड़ी पर वाटर पूरा रहता है, अब रंजी अगले दिन फिर आता है वहां पर, क्योंकि उसे वो प्लेस बहुत जादा पसंद आ जाता है, जैसे ही वो उस पानी में तम इंजोई कर रहा होता है, तब उससे ऐसा लगता है कि कोई जो लड़का है, उसको खड़े होके देख रहा है, और उसका जो नेचर लग रहा है, वो घुसायल लग रहा है, मिस अच्छा नहीं लग रहा था, अब जो लड़का रहता है, वो रंजी से हलका बड़ा रहता है, उसका बाड़ी बैड़ी आता है अब जो दूसा लड़का रहता है वो सामने आता है और बोलता है कि तुम यह पर क्या कर रहे हो रंजी फिर भी कुछ नहीं बोलता है क्योंकि उसको लड़ाई करने का मन नहीं था लेकिन वो जो दूसा लड़का रहता है उसको घुस्सा आता है कि रिस्पॉ वह पाइटर हूँ मतलब जो दूसा लड़का अपने आपको SCP रहा होता है रंजी अपने अपको researcher बताता है और MA कोई visitor नहीं हूं ठीक है तो जो दूसरा लड़का राता है वो वारियर बताके रंजी को डराना चारा होता है कि रंजी उस प्लेस से छोड़ कर चला जाए यहाँ पर दोनों एक दूसरे के सामने ख़ले हो जाते हैं महौल लड़ाई का बन जाता है आखिर वो दोनों लड़ते हैं लड़ाई चल रहे होती है वो लोग पूरा नीचे मतलब गिर के लड़ते हैं पानी तक में थोड़ा चले जाते हैं लगवाँ पांच मेरे बाद लड बोलता है कि ठीक है हम लोग कल यह लड़ाई को वापस से कंटिन्यू करेंगे और रंजी बोलता है ठीक है एगरी कर जाता है और यहां से वो दोनों जो है मतलब वो जो फॉरेस्ट में आई हुए थे उस पूल के पास वो दोनों दूसरा दूसरा रास्ता पड़ गए अपने घर के तरफ चले जाते हैं तो यहां तक आप समझ गया कि वह दूसरा लड़का था वह अपने आपको वारियर बता रहा है तो रंजी ने अपने आपको बता है कि यह भी एक फाइटर है अब देखे गया हुआ रंजी जैसे घर जाता है तो वहां पर उसको चोट लगे रहत है कि रंटी बजाया नहीं पहुंचता है वहां पर रेंटेस लेपी लेता है पर मतलब यहां पर जो रंजी पहले तो सोचता है कि वह जो मतलब लैमोनेट का जो बोतल था लैमोनेट का वह उसके उपर फिक देगा उस लड़के के उपर फिर रंजी सोचता है कि नहीं वह क्या करेगा कि मतलब उसकी तरफ देखे गाई नहीं लेकिन यहां पर रंजी कुछ नहीं कर करने के लिए क्युंकि उसका बाडी सूचता था वह सूचता है कि आ पर जाएगा तो हार जाएगा कि वह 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 पर जाएगा और लड़े का अधिकार रहेगा तरूर्वा करें में पहुंचता है। वो अपना यह मतलब swimming का जो power है कि वह अच्छा swim कर सकता है वो दिखाएगा वो अंदर जाकर swim करने लगाता है तब दूसरा लड़का है ठीक है उससे रणी बोलता है क्या तुमको swimming नहीं आती वो दूसरा लड़का बोलता है नहीं मुझे नहीं आती है और फिर दूसरा लड़का बोलता है कि हां मैं स्विम कर पाऊंगा अगर तुम मुझे सिखा दो कि कैसे डाइफ करते हैं तो रंजी बोलता है कि बहुत एजी है तुम्हें काम करो रॉक पर खड़े हो जाओ अपने बाहों को फैलाओ और अपने सीर को नीचे करो और जो है उस के बाद उस आवाज से जो है आसपास के चिडिया रहती है पेड़ पर वह सब आसे चले जाते हैं तो यहां पर हम देख सकते हैं कि रंजी को स्विमिंग अच्छे से आती थी लेकिन उस दूसरे लड़के को स्विमिंग नहीं आती थी अब जो है यह लड़का बोलता है कि क खतम हो गया यहां पर अलगी भावना आ गया वह यह था कि वह दूसरा लड़का था वह सूचे लगया कि उसको स्विमिंग सीखना चाहिए और बोलता है कि तुम्हें मुझे स्विमिंग सीखानी चाहिए तो मुझे बताओ कि स्विम कैसे करते हैं अब यहां पर मतलब दोन कि मेरा नाम है सूरज और मैं एक रियल पहलवान हूं और उसके बाद बोलता है कि मुझे मतलब वर्ल्ड चैंपियन रेसलर बनना है यहां पर फिर वह रंजी किता देखते वह दूसरा लड़का बोलता है कि हां तुम भी स्ट्रॉंग थे मतलब उतना नहीं लेकिन हां ठीक कि तुम मुझे सिखाऊाँगैं कैसे मतलब तयर्ल जाता है और मैं तुम्हें सिखाऊँगा की मतलब एक अच्छा ड्र कैसे बनते मिंसी पहलवान कैसे बनते हैं यहां पर वह बोलता है कि छलो तुम्हारा मेरा नहीं हमारा है और इस पूर पे अपकिसी और आदमे का कोई अधिकार नहीं और कोई इस पूल में नहीं आएगा जब तक कि हम दोनों जो है उसको सहमती ना दे दे दें तो इस तरह से यह दोनों जो फ्रेंड बन जाते हैं तो देख सकते हैं कैसे मतलब ट्विस्ट सा आ गया मतलब यहां पर रंजी सिर्फ तैयर कर दिखा दिया तो उस तो भी त्यारना चाहिए क्योंकि रंजी ने पूस दिया किया तुमको त्यारना आता है कि नहीं तो उस लड़के ने भी बोल दिया कि नहीं आता तुम सिखा सकते हो तो मुझे आ जाएगा मतलब यहां पर लड़ाई का बावना पूरा हट गया तो यह था पूरा इस सिंप कर दो अचाला गाभाई